Greetings to all everyone. How are you? I hope you also fine. So today I will discuss about diaphragmatic hernia. तो हम देखते हैं आज हम अभी तक हमने बहुत से नाम सुने हैं तो हर्निया भी हमने सुना है लेकिन डायफ्रेगमेटिक हर्निया बहुत ही कम सुना होगा। ये बहुत ही रेयर देखने को मिलता है, मोस्टली बेबीज़ में देखने को मिलता है। जो इन्फेंट बेबी होते हैं, एट बर्थ जो बेबी होते हैं उनको देखने को मिलता है। It's a congenital deformities. तो हम यहाँ बात करते हैं कि यहाँ पे डायफ्रेगमेटिक हर्निया होता क्या है। तो नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे डेफिनेशन से हम स्टार्ट करते हैं। तो डेफिनेशन में हम देखते हैं यहाँ पे हमें कुछ एक पिक्चर देखने को मिल रही है जो कि एबनॉर्मल, जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो एक एबनॉर्मल, I know मतलब we know सभी को पता होगा कि किस तरह से ये नॉर्मल जिसका स्टमक होता है, नॉर्मल लंग्स जो भी हमारा पूरा सिस्टम होता है तो वो किस तरह का देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पर हमें कुछ डिफरेंट देखने को मिल रहा है, हमें सब कुछ उल्टा ही देखने को मिल रहा है। हम देख पा रहे हैं लिवर का साइज भी बहुत इनलार्ज है और जो हमारे इंटेस्टाइन है वो हमारे लंग्स के पास पहुंच चुकी हैं। तो हम देखते हैं तो ये डायफ्रेगमेटिक हर्निया होता क्या है, हम यहाँ देखते हैं। Diaphragmatic is a congenital anomaly of children in which protrusion of abdominal organs such as stomach, spleen, intestine, liver into the thoracic cavity through the diaphragmatic defects. तो यहाँ पे क्या होता है, जो डायफ्राम कुछ डिफेक्ट्स होने के कारण यहाँ पे डायफ्राम से क्रॉस कर जाता है, थोरेसिक जो हमारा कैविटी है वहाँ से क्रॉस कर जाता है। वो इंटेस्टाइन भी हो सकता है, स्टोमक भी हो सकता है, लिवर भी हो सकता है। तो ये जो हमारे थोरेसिक कैविटी के है, मतलब वहाँ पे हम लोग ये प्रोट्यूज हो गया, मतलब यहाँ पे जो हमारे एब्डोमिनल से जो रिलेटेड जो ऑर्गन्स होंगे वो सारे प्रोट्यूज हो गए, वो हमारे लंग्स साइड पहुँच गए, हार्ट को भी कंप्रेस कर रहे हैं और लंग्स को भी कंप्रेस कर रहे हैं। तो ये तो था हमारा डायफ्रेगमेटिक हर्निया। क्या, क्योंकि इसमें ऑर्गन को क्या हो गया, ऑर्गन प्रोट्यूज हो गए, ऑर्गन का प्रोट्यूजन हो गया है, ऑर्गन बाहर साइड को निकल गए हैं। हम ये देख पा रहे हैं liver partially up into chest. Next diaphragmatic hernia क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पे हमारा हमने देख रहे हैं ये इंटेस्टाइन का जो एरिया है, जो इंटेस्टाइन वाला एरिया है वो लार्ज हो गया है। तो उस उस लार्जमेंट होने के कारण वो ही अपनी पोजीशन चेंज कर दिया है। तो इसे हमने बोला है डायफ्रेगमेटिक हर्निया, क्योंकि डायफ्राम थोरेसिक कैविटी को क्रॉस कर रहे हैं जो हमारे ऑर्गन्स हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं टाइप्स। तो टाइप्स क्या क्या होते हैं यहाँ पे, तो फर्स्ट तो हम देख रहे हैं यहाँ पे बॉसडेलेक हर्निया एंड सेकंड देख रहे हैं मॉर्गेनी हर्निया। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं कि जो हमारा बॉसडेलेक हर्निया है और मॉर्गेनी हर्निया में डिफरेंट क्या है। जैसे कि हमने इस पिक्चर में देखा, ये हमारे दो साइड हैं, लेफ्ट एंड राइट साइड। तो हम यहाँ देख पा रहे हैं कंप्रेस लेफ्ट लंग्स।
यहाँ पे जो कंप्रेस्ड हुआ है लेफ्ट लंग हुआ है। तो हम इस टाइप में देखते हैं Bochdalek hernia, it occur when defective opening in the left side of the diaphragm. Via this opening intestine and stomach and move into thoracic cavity. तो जो बॉकडेलिक हर्निया का एक नाम दिया है, ये जो भी डिफेक्ट हमें देखने को मिलेंगे, जो ओपनिंग देखने को मिलेगी डायफ्रामिक, जो हमारे डायफ्राम में डिफेक्ट्स देखने को मिलेंगे वो हमारे लेफ्ट साइड में देखने को मिलेंगे। जो भी ऑर्गन्स होंगे वो लेफ्ट साइड को प्रोड्यूस होंगे। और मॉर्गेनी हर्निया में हमने देखा कि राइट साइड और मिडिल साइड में ये जो प्रोट्यूजन देखने को मिल रहा है, लिवर एंड इंटेस्टाइन जो मूव करेंगे वो right side and middle side में देखने को मिल सकते हैं, इसलिए हमने उसको बोला है मॉर्गेनी हर्निया। हम इस पिक्चर के हेल्प से समझ सकते हैं कि किस तरह से हो सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सिम्टम क्या क्या शो होंगे। तो फर्स्ट तो डिस्निया होगा, टैकीपनिया एंड साइनोसिस भी देखने को मिल सकता है, रिट्रैक्शन भी देखने को मिलेगा, गैस्पिंग देखने को मिलेगा, क्योंकि हमने यहाँ देखा कि जो हमारे लंग्स हैं और एंड हार्ट है वो दोनों ही कंप्रेस हो रहे हैं, तो सांस लेने में भी प्रॉब्लम जाएगी, ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी भी हम बोल सकते हैं या फिर गैस्पिंग भी बोल सकते हैं, मुंह से आवाज़ आएगी, मुंह से सांस लेने की कोशिश करेंगे तो मुंह से भी आवाज़ आएगी। एक्सकेवेटेड एब्डोमेन विथ स्टर्नल, हम ये पिक्चर देख पा रहे हैं तो कुछ इस तरह से हमारा जो स्टोमक है, स्टर्नल है, वो इस तरह से कुछ देखने को मिलता है, मतलब अंदर साइड को वो जा चुका है। नेक्स्ट प्रोट्यूजन, प्रोट्यूजन जैसे कि हम जानते हैं जो भी ऑर्गन्स है वो बाहर निकले हुए दिखाई देते हैं। स्केफाइड एब्डोमेन, जो हमारा एब्डोमेन है वो स्केफाइड तरह से देखने को मिलेगा, जैसे हम यहाँ देख पा रहे हैं कि फ्लैट एब्डोमेन है एंड स्केफाइड है, तो कुछ जो फ्लैट जो हमारे नॉर्मल कंडीशन से वो जो हमारा एब्डोमेन है वो अंदर धंसा हुआ देखने को मिलेगा, इसे हमने बोला स्केफाइड एब्डोमेन। नेक्स्ट हम देखते हैं bowel sound heard over the chest. जो हमारा सा-, बावल साउंड होगा वो हमें कहाँ देखने को मिलेगा, चेस्ट साइड में देखने को मिलेगा, क्योंकि हमने पहले पिक्चर में देखा कि जो भी हमारे इंटेस्टाइन एब्डोमिनल जो ऑर्गन्स हैं वो हमारे चेस्ट साइड में जा चुके हैं। तो ये तो हमारे थे सिम्टम। अब बात करते हैं कॉजेस की, तो कॉजेस ये कंजेनाइटल कॉजेस होंगे या फिर कोई डायफ्रेगमेटिक डिफेक्ट्स देखने को मिलेगा तब ये कंडीशन अकर हो सकती है। और नेक्स्ट हमें सिम्टम शॉक एंड हाइपोक्सिया की कंडीशन भी देखने को मिलेगी, क्योंकि पूरा सिस्टम हमारा लंग्स और हार्ट से ही चलता है, तो लंग्स और हार्ट के कारण ये सारी कंडीशन हमें देखने को मिल सकती है। एंड हमें चेस्ट का साइज भी इंक्रीज देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट हम देखते हैं डायग्नोसिस में हम क्या क्या करेंगे। जैसे कि हम सभी में करते हैं history collection, physical examination, antenatal ultrasonogram भी करेंगे, क्योंकि अगर पहले से ही पता चल जाए तो हाँ उसका कुछ सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। प्लान एक्सरे करेंगे, हेमीथोरक्स एक्सरे भी करेंगे एंड इकोकार्डियोग्राम करेंगे, एबीजी स्टडीज़ भी करेंगे, क्योंकि यहाँ पे आर्टरी और आर्टरी का प्रॉब्लम भी हो सकता है। Blood gases and PS level भी हम यहाँ पे देखेंगे। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की। तो फर्स्ट तो हम ट्रीटमेंट देंगे न्यूनेटल रिसक्सिटेशन। रिसक्सिटेशन हम क्यों देंगे? जैसे कि हम देख रहे हैं यहाँ पे लंग्स कंप्रेस है, अगर पॉसिबल है तो आ, उसे ठीक किया जा सकता है, तो हम यहाँ रिसक्सिटेशन देंगे। लोनोट्रॉफिन ड्रग देंगे जो कि हमारे कार्डियक फंक्शन अगर डिस्टर्ब है तो उसे ठीक करे। यहाँ पे हम नेक्स्ट देखते हैं एक्स्ट्राकॉर्पोरल मेम्ब्रेन ऑक्सीजनेशन ECMO। इसका हम यूज़ कब करते हैं? अगर लंग्स काम नहीं कर रहा है तो आर्टिफिशियल बोल सक आर्टिफिशियल आर्टिफिशियली जो हमारा ब्लड है उसको प्योर करेंगे, लंग्स के आर्टिफिशियल लंग्स से उसको प्योर करेंगे जब तक कि वो बेबी का लंग जो लंग्स है वो रिपेयर ना हो जाए या फिर अपना नॉर्मल मूव ना कर पाए, नॉर्मल जब तक वो अपना वर्क ना करे जब तक क्या करेंगे उसे आर्टिफिशियल लंग्स देंगे, लंग्स प्रोवाइड करवाएंगे ताकि वो जो हमारा ब्लड है वो प्योर करता रहे। नेक्स्ट देखते हैं inhaled nitric oxide for pulmonary hypertension. यहाँ पे नाइट्रिक ऑक्साइड भी इनहेल करने को देंगे ताकि जो हमारे किस लिए देंगे, क्योंकि पल्मोनरी हाइपरटेंशन की कंडीशन भी हो रही है तो हम नाइट्रिक ऑक्साइड देंगे। और लास्ट जो ऑप्शन रहेगा, ये सारे तो हमारे प्राइमरी रहेंगे, जो लास्ट ऑप्शन रहेगा या तो बाईपास सर्जरी, तो अकॉर्डिंग टू कंडीशन ऑर्गन के अकॉर्डिंग यहाँ पर सर्जरी की जाएगी, तो लास्ट ऑप्शन जो रहेगा हमारा सर्जरी का रहेगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, जैसे कि हम देखते हैं pre operative care, post operative care, nursing care plan क्या होगी। ये तो हमने कुछ कॉमन कॉमन लिखे हैं, लेकिन हमारे पास तो बहुत सारे यहाँ पे केयर होती हैं। तो प्री ऑपरेटिव केयर में सक्शनिंग, रेस्पिरेशन करेंगे इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए, ओ टू एडमिनिस्टर करेंगे और एंडोट्रैकियल ट्यूब का भी इंसर्शन करेंगे। Regular monitor blood oxygen, blood glucose level check करेंगे, तो मोस्टली ऑक्सीजन लेवल तो देखना ही है। Nasogastric tube aspirate for discomfort the stomach, यहाँ पे नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब भी एस्पिरेट करेंगे। टू प्रिवेंट हाइपोथर्मिया, हाइपोथर्मिया की कंडीशन है तो उसे प्रिवेंट करना है। गिव एंटीबायोटिक, इन्फेक्शन ना हो पाए इसलिए हम एंटीबायोटिक भी देंगे। Next post operative nursing care में give medication time to time, medication देना time to time, vital sign check करना है and maintain body temperature, temperature को भी मेंटेन करना है और न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन जो कि रहेगा न्यूट्रिशन को भी यहाँ पे मेंटेन करना। फर्स्ट प्रायोरिटी हम दे सकते हैं यहाँ पे जो हमारा वाइटल है एंड मेडिकेशन है, ये तो प्रोवाइड करना ही है। नर्सिंग मैनेजमेंट में हम यहाँ पे मोस्ट सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी देते हैं न्यूट्रिशनल डाइट की, तो यहाँ पे हम नर्सिंग मैनेजमेंट देंगे। तो I hope कि ये जो हमारा diaphragmatic Harnia है इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। तो थैंक यू।